देश में मौजूदा स्थिति को देखते हुए सरकार ने 31 मई तक पूरे देश में लॉकडाउन की सीमा को बढ़ा दिया है और अभी तक सामने आई गाइडलाइंस के मुताबिक Lockdown 4 में सभी होटल, रेस्टोरेंट, धार्मिक स्थल बंद रहेंगे। स्कूल, कॉलेज, मेट्रो सेवा पहले की तरह बंद रहेगी और घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों को भी इजाज़त नहीं दी जाएगी। हाल ही में जारी की गई गाइडलाइंस में ये भी बताया गया कि 10 साल से कम उम्र के बच्चे, पैंसठ साल के ऊपर के बुजुर्ग और गर्भवती महिलाओं को घर से बाहर निकलने पर रोक लगाई गई है। नई गाइडलाइन के मुताबिक रेड, ऑरेंज, ग्रीन जोन अब राज्य सरकारें तय करेंगी। सभी तरह के पूजा स्थल बंद रहेंगे और ईद भी इस बार लॉकडाउन में मनाई जाएगी। गाइडलाइन में घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें फिलहाल बंद रखी गई हैं। वहीं ऑफिस खोलने की अनुमति दे दी गई है, लेकिन उनके लिए गृह मंत्रालय की ओर से जारी दिशा निर्देशों का पालन करना होगा। गाइडलाइन के अनुसार ऑफिस, कार्यस्थल, दुकान, बाजार और औद्योगिक और वाणिज्यिक प्रतिष्ठान खोलने के लिए व्यावसायिक घंटों का पालन करना अनिवार्य होगा। मंत्रालय ने कहा कि जहां तक संभव हो कर्मचारियों से घर से ही कार्य कराया जाए। गाइडलाइन में ऑफिस के सभी आने जाने वाले गेट और कॉमन एरिया में thermal scanning, hand wash, sanitiser रखना अनिवार्य किया गया है। साथ ही पूरे ऑफिस को लगातार सैनिटाइज करने के निर्देश भी दिए गए हैं। इतना ही नहीं, ऑफिस में नियमित उपयोग में लाई जाने वाली चीज़ें जैसे जैसे दरवाजे के हैंडल, टेबल आदि नियमित तौर पर सैनिटाइजेशन अनिवार्य किया गया है। वहीं ऑफिस में काम करने वाले कर्मचारियों को काम और लंच के दौरान सामाजिक दूरी का पालन करना होगा। वहीं कंपनी द्वारा ट्रांसपोर्टेशन के लिए उपलब्ध कराए गए वाहन में 30 से 40 प्रतिशत पैसेंजर बैठाने की अनुमति होगी। साथ ही सभी गाड़ियों और मशीनों को ऑफिस में घुसने से पहले डिसइनफेक्टेड से साफ करने के भी निर्देश दिए गए हैं। कर्मचारियों के काम करने के दौरान छः फीट की दूरी पर बैठना होगा। इमारत में चढ़ने और उतरने के लिए सीढ़ियों का उपयोग करना ज़रूरी होगा। केंद्र सरकार ने कोरोना वायरस के संकट को देखते हुए लॉकडाउन को 31 मई तक के लिए बढ़ा दिया है। ऐसे में लॉकडाउन के चौथे चरण में मिलने वाली छूट को लेकर गृह मंत्रालय द्वारा जारी की गई गाइडलाइन में स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स और स्टेडियम खोलने की अनुमति दी गई है, लेकिन इस दौरान दर्शक मौजूद नहीं रहेंगे। ऐसे में सवाल है कि क्या इस छूट के बाद आईपीएल शुरू किया जाएगा या नहीं। गौरतलब है कि कोरोना वायरस के खतरे के चलते आईपीएल का तेरहवां सीजन अनिश्चित काल के लिए टाल दिया गया है। इसको लेकर अब बोर्ड नया शेड्यूल तय करने पर विचार कर रही है। बताया जा रहा है कि यदि आईपीएल 2020 रद्द हो जाता है, जो इससे 4000 करोड़ का नुकसान होगा। उधर ऑस्ट्रेलिया में आने वाले दिनों में आयोजित होने वाले टी ट्वेंटी विश्व कप खतरे के बादल मंडरा रहे हैं। ऐसे में संभावना जताई जा रही है कि अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद इस टूर्नामेंट को 2022 तक टाल सकती है। बता दें कि 28 मई को आईसीसी के बोर्ड सदस्यों की बैठक भी होना है। खबरों के मुताबिक बोर्ड के एक सदस्य का कहना है कि आईसीसी इस टूर्नामेंट को टालने पर विचार कर सकती है। वहीं क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया भी इसका समर्थन कर सकता है। ऐसे में इंडियन प्रीमियर लीग कराने की संभावना बढ़ गई है। मालूम हो कि इस बैठक को लेकर कई विषयों पर चर्चा की जाएगी।
बोर्ड के सदस्यों ने कहा कि हम आईसीसी की प्रतियोगिता समिति से तीन विकल्पों की उम्मीद कर रहे हैं। पहला विकल्प चौदह दिन के पृथकवास के साथ टी ट्वेंटी विश्व कप का आयोजन हो, जिसमें दर्शकों की अनुमति है। इनमें दूसरा विकल्प है कि मैच खाली स्टेडियम में हो। तीसरा विकल्प है कि टूर्नामेंट को 2022 के लिए स्थगित कर दिया जाए। बोर्ड के सदस्य के मुताबिक आईसीसी को थोड़ी वित्तीय परेशानी का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन ये एक अल्पकालिक समस्या है। अगर टूर्नामेंट 2022 में होता है तो उसे कोई खास घाटा नहीं होगा। गाइडलाइन के तहत देश में पाँच जोन बनाने का फैसला लिया गया है। इस जोन में रेड जोन, ग्रीन जोन और ऑरेंज, रेड, ऑरेंज और ग्रीन के बाद बने बफर और कंटेनमेंट जोन। राज्य को फैसला लेने का अधिकार जोन के अलावा बफर जोन और कंटेनमेंट जोन भी शामिल रहेंगे। बता दें कि इन जोन को लेकर फैसला लेने का अधिकार राज्य सरकारों को दिया गया है। इससे पहले देश में मात्र तीन जोन थे, जिसमें रेड, ग्रीन और ऑरेंज जोन शामिल है। बता दें कि नए रंग रूप वाले इस लॉकडाउन में आर्थिक गतिविधि को छूट दी गई है, लेकिन हॉटस्पॉट एरिया में सख्ती जारी रहेगी। गौरतलब है कि लॉकडाउन तीन की मियाद खत्म हो गई है। गृह मंत्रालय की नई गाइडलाइन के मुताबिक लॉकडाउन फोर में घरेलू विदेशी उड़ानों की इजाज़त नहीं दी गई है। स्कूल, कॉलेज, धार्मिक स्थल, रेस्तरां, जिम और मेट्रो सेवा भी सब बंद रहेंगे। इसके अलावा हॉटस्पॉट एरिया में सख्ती जारी रहेगी। आपको बता दें कि पहला लॉकडाउन 21 दिनों का 24 मार्च से लागू किया गया था। इसके बाद लॉकडाउन टू की घोषणा की गई, जिसकी मियाद तीन मई तक थी। इसके बाद लॉकडाउन के तीसरे चरण का ऐलान करते हुए इसे दो हफ्तों के लिए और बढ़ा दिया गया और लॉकडाउन फोर का ऐलान कर दिया गया है। इसके अंतर्गत नई गाइडलाइन जारी कर दी गई है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.